Hello everyone, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने apr lips kaise remove कर सकते हो और फेशियल हेयर कैसे रिमूव कर सकते हो वो बताऊंगी। तो प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोस होगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। तो जो apr lips, apr lips होते हैं उसके जो अपर हेयर होते हैं ना बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगते हैं। तो अगर आपके डाउन हेयर हैं और अपर हेयर हैं इस तरीके से, और इस तरीके से पूरे फेस पे आपके हेयर हो रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा थिन हेयर हैं और आपको बिल्कुल हटाना है, रिमूव करना है, बट आपको थ्रेडिंग नहीं करवानी है। बहुत ही ईजी तरीके से आपको ना तो कोई वैक्सिंग करवानी है, ना आपको कोई रेज़र से इनको रिमूव करना है, तो आप इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हो। आपके जितने भी अपर हेयर होंगे ना, जो भी फेशियल हेयर होंगे, अपर हेयर होंगे apr lips के ऊपर, वो बिल्कुल हट जाएंगे और आपका जो चेहरा है ना बिल्कुल चमकने लगेगा। और इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद आपके एक भी हेयर बिल्कुल भी रिमूव तो हो ही जाएंगे और ये बिल्कुल भी रीग्रो भी नहीं करेंगे। बहुत ही ईजी तरीके से आपको बहुत ही अच्छी स्किन टोन मिलने वाली है। तो इस रेमेडी को हम बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने कटोरी ली है। तो घर की कुछ देसी चीज़ें होंगी, उसी से आप अपने जितने भी हेयर होते हैं ना, फेशियल हेयर, उनको रिमूव कर सकते हो। तो ये रेमेडी बहुत ही ईजी होने वाली है, तो एक बार ट्राई ज़रूर ही कीजिएगा, आपको रेमेडी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगने वाली है और ये यूज़फुल भी रेमेडी होने वाली है, तो आप ट्राई ज़रूर ही कीजिएगा एक बार। तो इस तरीके से ये सबसे पहले आपको कटोरी ले लेनी है, उसमें डालना है आपको राइस फ्लोर। और इस रेमेडी को मैं आपको बता देती हूँ, आप यूज़ करोगे तो आपके हेयर रिमूव होना स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब आपके हेयर रिमूव होना हटने लग जाएंगे। और आपको इस रेमेडी को दो बार ट्राई करना है, मैं अभी आपको बता देती हूँ। हफ्ते में आप दो बार ट्राई करोगे तो बिल्कुल जितने भी आपके हेयर्स होंगे वो बिल्कुल हट जाएंगे। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको चावल का आटा डाल देना है और उसके बाद आपको डालना है गेहूं का आटा। तो ये मैंने मल्टीग्रेन गेहूं का आटा लिया है, तो आपको थोड़ा कलर चेंज लग रहा होगा आटे का। तो इस तरीके से आपको मल्टीग्रेन जो गेहूँ का आटा होता है वो ले लेना है। नॉर्मली अगर आपके पास नॉर्मल आटा है तो आप वो भी ले सकते हो। तो इसमें डालेंगे सबसे पहले हम विनेगर। विनेगर जो हम नॉर्मली अचार में डालते हैं, चाउमीन में डालते हैं, आप अपनी मम्मी से पूछ लीजिएगा अगर आपको नहीं पता होगा तो। तो वही वाला आपको विनेगर लेना है। बहुत ही ईजी तरीके से आपको वो विनेगर एक चम्मच केवल डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है और कोई भी नुकसान नहीं करेगा आपकी स्किन को। नॉर्मली इसको हम इंटेक भी करते हैं खाने के साथ, तो आपको ऐसा कोई नुकसान नहीं देगा ये, कोई भी ऐसी केमिकल चीज़ मैंने नहीं ली है। तो आपको इस तरीके से विनेगर डालोगे तो आपके जो बाल है ना वो ईजिली रिमूव हो पाएंगे। और अब इसमें डालेंगे हम नारियल का तेल। तो नारियल का तेल आपकी स्किन को सॉफ्ट करेगा, साथ साथ में जितनी भी एक्स्ट्रा हेयर है ना उनको रिमूव करवाने में मदद करेगा। तो इसमें ना आपको डाल देना है अब नारियल का तेल। नारियल का तेल डालने के बाद आपको अच्छी तरीके से कर लेना है मिक्स। और प्लीज़ ये रेमेडी आप ट्राई करो ना, तब भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि इसके जो रिज़ल्ट है ना बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छे आते हैं। ये रेमेडी लगाने के बाद आपको चेहरे में इसको बीस से पच्चीस मिनट रखना है और फिर आपको अच्छी तरीके से जो अपर साइड होती है ना, जो अपोजिट साइड होती है और अपर साइड होती है, उससे आपको रिमूव करना है। जहाँ से भी आपकी हेयर है वहाँ पे।
लिप्स के ऊपर ज़्यादा हेयर होते हैं गर्ल्स के, तो वहाँ पे आप रिमूव कर सकते हो अपने हेयर्स को। तो फेशियल हेयर बहुत ही ईजी तरीके से रिमूव हो जाते हैं। अब आप बोलोगे कि हाथ और पैरों के हेयर रिमूव करें तो ये रेमेडी यूज़ कर सकते हैं या नहीं, तो मैं आपको बोलना चाहूँगी इसको यूज़ करोगे तो हेयर तो रिमूव हो जाएंगे, बट जो स्किन के हेयर होते हैं ना बहुत ही ज़्यादा मतलब स्किन सॉफ्ट होती है, तो स्किन के हेयर बहुत ही ईजी तरीके से आप कोई देसी रेमेडी यूज़ करते हो ना तो बहुत ही ईजी तरीके से निकल जाते हैं। बट हाथ पैरों के लिए अगर आप वैक्सिंग करते हो तो वो ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए भी और आपके स्किन के लिए भी ज़्यादा प्रेफर वही मैं आपको करूँगी कि आप वैक्सिंग ही ज़रूर कीजिए, या आप लेज़र लाइट जो ट्रीटमेंट होते हैं अब नॉर्मली प्रेजेंट डे में वो भी आप करवा सकते हो। तो इसमें डाल देंगे थोड़ा सा aloe vera gel. Aloe vera gel मैंने इसलिए लिया है ताकि आपकी स्किन में कोई भी रैशेज़ ना पड़े और आपकी स्किन मतलब रेड ना हो। रैशेज़ तो आपके क्या ही पड़ेंगे देसी चीज़ से, तो आपकी स्किन अगर आपको रेड नहीं करवानी है तो थोड़ा सा आपको एलोवेरा जेल भी डाल देना, और एलोवेरा जेल डालने से आपकी स्किन सॉफ्ट भी रहती है। अभी सर्दियाँ आने वाली हैं तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको अपने स्किन पे अच्छी तरीके से मॉइस्चराइज़र लगा के ही रखना है। तो इसमें मैंने नींबू डाला है थोड़ा सा, लास्ट में आपको थोड़ा सा नाम मात्र नींबू का रस डाल देना है। तो सभी चीज़ें मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। मैं आपको दोबारा चीज़ें बता देती हूँ। सबसे पहले मैंने चावल का आटा लिया था, फिर मैंने गेहूँ का आटा लिया था, फिर मैंने विनेगर लिया था, उसके बाद मैंने लिया था जो नारियल का तेल होता है वो। उसके बाद आपको आराम से ले लेना है। आप देख सकते हो रोज़ वाटर भी मैंने इसमें डाला था, रोज़ वाटर भी आपको डाल देना है। और उसके बाद आपको थोड़ा सा नींबू डालकर अच्छी तरीके से मिक्स करके लगा लेना है। तो इस तरीके से आपको चेहरे के ऊपर लगाना है। मैं आपको हाथों के ऊपर लगा कर दिखा रही हूँ, बट आपको इसी तरीके से चेहरे पे लगाना है। तो पूरे चेहरे पे आपको इसी तरीके से अच्छी तरीके से मसाज कर लेनी है। मसाज के आपको अप्लाई कर लेना और अप्लाई करने के बाद आपको ना पूरे जहाँ पे आपके बाल ज़्यादा है ना वहाँ पे आप भी आपको लगाना है और नॉर्मली पूरे चेहरे में भी लगाना है, क्योंकि ये रेमेडी आपके चेहरे को बहुत ही अच्छे तरीके से ग्लोइंग बनाने में भी काम करेगी। तो आपको पूरे चेहरे पे लगा लेना है। फिर बीस पच्चीस मिनट तक आपको रखना है। फिर ये सूख जाए ना उसके बाद आपको ना थोड़ा थोड़ा जो, जो अपोजिट आप जिस साइड में लगा रहे हो ना उसी के अपोजिट साइड में आपको अच्छी तरीके से रफ़ करना है। धीरे धीरे रफ़ करना है। ये नहीं कि आपको मैंने रफ़ करने के लिए बोला तो आप पूरे ज़ोर से स्पीड से ही करो, नहीं, आपको धीरे धीरे रफ़ करना है। और आप खुद ब खुद देखिएगा कि जितने भी आपके एक्स्ट्रा हेयर होंगे ना वो रिमूव हो जाएंगे और बिल्कुल हटने लगेंगे आपकी स्किन से। और इस रेमेडी को यूज़ करोगे, नेचुरल रेमेडी है तो इसको यूज़ करोगे तो एक बार में आपके पूरे नहीं बाल निकलेंगे, आपके जो ऊपर वाले और जो थिक बाल होंगे ना वो निकलेंगे। बट अगर आप इसको दूसरी बार ट्राई करोगे, दो से तीन बार ट्राई करोगे तो जितने भी आपके जो बिल्कुल छोटे हेयर्स हैं ना वो भी रिमूव हो जाएंगे और बहुत ही अच्छे आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इस रेमेडी को यूज़ करने टाइम ये ध्यान रखना है कि आप अगर इसको आप अपोजिट साइड में अच्छे तरीके से रफ़ कर रहे हो ना तो आपको धीरे धीरे करना है, ये नहीं कि आप बिल्कुल आपको स्पीड से आप चल रहे हो तो वैसा आपको नहीं करना। तो बीस पच्चीस मिनट के बाद मैंने हाथों को धुल लिया, आप ये देख सकते हो। तो ये रेमेडी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रिजल्ट बहुत ही अच्छे इसको देखने को मिलेंगे आपको। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही था।